सब्सक्राइब कीजिए वैदिक जोतिस शैनल को और शाथ बैल आइकन भी दबा दी ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रही जैसंतो सिमा, दोस्तो स्वागत है आपका वैदिक जोतिस में, जानते हैं आज क्या कहती है आपकी रासियां, कैसा रहेगा आपका दिन, सुर्वात करते हैं आज के सुव्विचार सी उन पर ध्यान मत दीजिए, जो आपके पीट पीछे बाते करती हैं, इसका सीधा सा अर्थ है, आप उनसे दो कदम आगी हैं, फिर से प्रयास करने से कभी मत घबराना क्योंकि इस बार शुर्वा सुन्य से नहीं, अनुभाव से होगी, दुनिया उनहीं पर भरोसा करती है, जि इसलिए खुद पर भरोसा होता है, इसलिए खुद पर भरोसा रखें। आज का भी जीत महुरत अर्थाद दिन का सबसे सुपसम में, सुबह ग्यारा बच कर पचास मलट सी, बारा बच कर चोतिस मलट तक रहेगा, आज चंद्रमा धनुराशी पर संशार करेगी, और आशुर्य तुला रासी पर रात्री एक बच कर बाईस मलट तक रहेंगी, इसक पत्यासत घटनाई क्यों हो रही है, या बहुत देर क्यों हो रही है, या आपके भले के लिए भी हो शक्ता है, जिसके फायदे अभी आपको दिखाई नहीं दे रही हैं, अपनी बहतरीन परफॉर्मेंस देने के लिए कुछ नया प्रयोग करी, इसा आपको भी अपने को प्रभावित कर शक्ति है इसलिए जिस भी चीज को मरमत के जवरत है उसे करें और अपनी पसंद के अनोशार विवस्ता करें कानुनी समझोते या प्रबंधनों को भी अभी हल करनी के जवरत है अगर आप अभी किसी प्रतीबंध रिस्ते में नहीं है तो अब से मैं आ गया है विवाह का प्रतियोगिताओं के साथ निस्पक्ष प्रतिस्परधा या गफशप की संभावना है अपने करीबी लोगों के आसपस मन के शांती पाकर खुसी प्राप्त हो शक्ति है अजाब की रशना दुश्रों को प्रशन करते दिख रही है आपको अपने रशनात्मक् के सामने इसे अच्छे से प्रगट भी करेंगी इस सांदार शडन में बच्चे रोमेंटिक रिस्ते और ज्यान आपको आकरशित करेंगी आपकी सफलता का मुंत्रा आपका आत्म विश्वास और कड़ी मेहनत है आत्म विश्वास खुद को यह याद दिलाना है कि आप कौन और आप में स्वयम को शाबित करनी की छमता है यह से मैं अपनी रिस्ते को अगली इस्तर पर ले जाने के बारी में विचार करनी का है अभी कोई बड़ा निर्न ना ली इसके बजाए अपने पार्टनर के सांद बातचित करें आज विवा या अन्य कानूनी विवस्था आपकी प्रात्मिक्ता है ऐसे में उन लोगों को नजर अंदाश ना करी जिन्होंने अतीत में आपकी देखभाल की है अपने मातर पिता बुजूर्गोया बच्चों के सांथ समय बिताएं एक नया वातवरन आपकी कुछ विश्वासों को चुनोती दे सकता है आने वाला ब इल्चिस्पियों पर भी गौर करे इससे आपको किसी खुसी हासिल होगी इससे आपको दिली खुसी हासिल होगी उधार मागने वाले लोगों को नजर अंदाश करें एक हुश्णूमा और बढ़िया साम केले आपका घर महमानों से भरशकता है आज आप मैसूस करेंगी कि दुनिया में हर मर्शी की दवा है कामकाच के मूर्शे पर आपकी कड़ी मेहनत जरूर रंग लाईगी वकील के पास जाकर कानूनी सलाह लेनी के लिए अच्छा दिन है आज आपका जीवन साथ ही आपको प्यार और सुख के लोग की सेर करा सकता है ग्रह इस्तिती बहुत ही श करने से सुकून और शांती मिलेगी और मन प्रफुलित रहेगा अने कटनाईयों का सामना होगा यह समय आने के बावजुद भी आप अपने ही निर्णय पर ठीके रहना पसंद करेंगी इसे बात की वजह से जिन बातों से आपको डर मैसूस हो रहा था स्वभाव के उन पहल रूओं में बदलाव होगा और आपका वेक्तित्व निखरता हुआ नजराएगा लक्ष की प्राप्ति होगी या नहीं इस बात से भी जादा आप फिलहाल की इस्थिति का सामना किस प्रकार से करते हैं यह बात महत्वपूर नहीं शौधानिया प्रैक्टिकल बने अपनी यूजनाओं को किसी के सामने प्रस्तुत ना करे वरना विग्न बधाया सकती है अपनी कमजोरियों को पहचाने और सुधार लाने का प्रयास करें संबन मधूर बनाये रखने के लिए अपने मित्रता थर्शमंधियों के लिए भी कुछ समय अवश्य निकाली बात करते हैं लव लाइफ की आप अपनी लव लाइफ को बीने किसे बात के उलजा रही हैं इसका कारण यह है कि आप अपनी सामने देखने और उसे स्विकार करने से कत्रा रही हैं आपको खुले दिमाग से इस्तिती का बिल्कुल इस परिश्ट मुल्यांकन करने और उसे के अनुर्शा सही रास्ता चुननी के आवशक्ता है आपको यह देखना होगा कि किस रास्ते पर चल कर आपको अच्छे परेणाम मिलेंगी और फिलहाल आप अपने एहम के बस में होकर किस रास्ते पर चल रहे हैं आपके रिशनात्मक और सक्ति-साली आभा आपके आत्म विश्वास को बढ़ाईगी जिससे लोग आपकी तरफ आकरशित होंगी अगर आज तक आपके क्रस्ने आपके तरफ ध्यान नहीं दिया है तो अभी आप बेहत रोमेंटिक हैं और अपनी इनी भावनाओं को वेक्त करना चाहते हैं रोमेंस के आपकी कल पनाएं और फैंटेसिया आपके लिए जीवर रच्षक के तरह काम कर रही है जब तक आप जोखिम नहीं लेते तब तक आपको कोई फैदा नहीं हो सकता याद रखें यह दुनिया आपका महल है और इसमें अपनी हर फैंटेसिया का आनन लेने के लिए इसके सासक बने बात करते हैं करियर की या कानोनी समझोते आपके समय और ध्यान पर हावी हो शकती हैं काम के कटनाईयों पर सोपे गए अपरत्यासित कारे के कारण आपको बैठकों में बुलाया जा सकता है आपको मिलने वाले और शरों में सी अधिकतर का पूरा सद उप्योग करी परिवार के एक सदश्य शायद एक माता के समान इस्तरी की मदद करना अभिया आपके लिए सोच से भी अधिक महंगा पड़ीगा सांती बनाय रखने के लिए वो सब करे जो आप करशकती है जोखिम से बचने के लिए आप जो भी चीज खरी दे उस पर लिखे गए महिने प्रियुन को अच्छे से पढ़ए यह समय खुश से जुड़नी के लिए अच्छा है किन्तो अपने शब्दों का ध्यार रखी आपको अपने ग्यान और विचारों पर गर्व मैसूस होगा यह समय नई चीजों जैसे नई तकनीक, रिक या नई चीजों को ट्राई करने के लिए भी अच्छा है एक आद बार आपको अधिक मानसिक दबाव मैसूस हो सकता है ऐसे मैं अपने एहंकार को छोड़ कर अपने काम पर ध्यान दी आज अपने समान हिट के लोगों को यह एक समन में विशय करने वालों के साथ वारता लाप होगी आपको ये सोशर कलाब उठाना चाहिए एवं दुश्रों को वढ़ावे एवं प्रोशाहिद करना चाहिए ताकि बदले में वे भी आपको समर्धन दे आपको उन लोगों से ज़्यादा उम्मीद नहीं करनी चाहिए क्योंकि चीजे धीरे धीरे खुलती है और लोगों को नए वस्तू या वैत्ती पर भरोसा करने में समय लगता है बात करती हैं सीहत की ग्रहों की इस स्थिती में आपका पारा आपका पूरा फोकस फिट रहने पर है आप खुद को फिट रहने के लिए आप खुद को फिट रखने के लिए उश्या ही थे आपकी योग्य में भी रूची है आप अपनी स्वास्त जीवन जीने के इक्षा को पहचान भी रहे हैं एक बार में इक ही कदम उठाएं, चाहे खाना हो या मजे लीनी हूँ, स्वास्तकर विकल पे ही चुने, पाटी करें या काम अपनी सीहत का पूरा ख्यार रखें, आज का उपाएं, आज अब केले के पेड़ की पूजा करें शुब रहीगा दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा, मिलते हैं अगली वीडियो में, जीवन में हमेशा सकरात्मक सुच के साथ आगे बढ़ती रही, आपका दे शुग हूँ